हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है Addition of Binary Numbers. अब हमने जैसे बाइनरी नंबर्स किए थे, दो नंबर्स को अगर हमें ऐड करना हो तो वो किस तरह से करेंगे। तो सबसे पहले हमें कुछ रूल्स हैं वो याद करने पड़ेंगे। जैसे सबसे पहले हम याद करेंगे ज़ीरो प्लस ज़ीरो को अगर हम ऐड करेंगे तो आएगा zero, zero plus one one, one plus zero one. तो ये तो सिंपली हमारे डेसिमल नंबर सिस्टम में भी होता है कि वन में ज़ीरो ऐड करो तो वन, वन में ज़ीरो ऐड करो तो वन। क्लियर। तो इसमें देखो क्या अलग है, अगर वन प्लस वन को अगर हम ऐड करेंगे तो वहाँ हमें लिखना है टेन। इसको टेन नहीं कहेंगे, इसको हम कहेंगे zero with carry one. Clear. यानी वन प्लस वन को ऐड करके हम answer लिखेंगे ज़ीरो और कैरी जो है उसकी हो जाएगी वन। क्लियर। तो कोई नंबर ऐड करके देखते हैं। सपोज हमारे पास एक नंबर है, ये दो नंबर्स हैं जिनको हमें ऐड करना है, तो लिखेंगे one one zero zero one zero. इसके अंदर हमें ऐड करना है one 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 zero one, ये इसके अंदर हमें ऐड करना है। तो देखो ज़ीरो प्लस वन क्या होगा वन, वन प्लस ज़ीरो क्या होगा वन, ज़ीरो प्लस वन क्या होगा वन, ज़ीरो प्लस वन क्या होगा वन। अब वन प्लस वन को जब हम करेंगे तो यहाँ answer लिखेंगे ज़ीरो विद कैरी, यहाँ पे जो कैरी है उसको इधर लिख देंगे। क्लियर। वो कैरी जो है हम यहाँ पे लिख देंगे। तो अब इस कैरी को इसमें ऐड करेंगे, वन प्लस वन क्या आएगा answer, फिर से हमारा आएगा ज़ीरो। क्लियर। उस ज़ीरो को लिख दो यहाँ पे और जो कैरी बचेगी वो उसको लिख देंगे यहाँ पे इधर, ये कैरी बच गई। अब ये ज़ीरो इसमें ऐड कर दो, ये आएगा वन, और जो ये कैरी है इसको भी इधर लिख देंगे। देखो फिर से देखते हैं, यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा, ज़ीरो में वन, वन में ज़ीरो, ज़ीरो में वन, ज़ीरो में वन, वन में वन आएगा। क्लियर। जब वन प्लस वन करेंगे तो ज़ीरो विद कैरी वन, उस कैरी को लिखेंगे यहाँ पे, फिर कैरी को ऐड करो, वन प्लस वन answer आएगा ज़ीरो, उसको हम यहाँ पे लिख लेंगे। क्लियर। यहाँ पे हमें ये इसमें ऐड करना है, यानी वन प्लस वन जो ज़ीरो आया है उसको हम यहाँ, उसको हम इसमें ऐड करेंगे और जो कैरी है उसको हम इधर लिख देंगे। तो ये कैरी का आ गया वन और इस ज़ीरो में जो ये वन ऐड करेंगे वो आएगा वन। क्लियर। चलो एक और करके देखते हैं न्यूमेरिकल, नेक्स्ट न्यूमेरिकल करके देखते हैं। Let us add into इसके अंदर ऐड करके देखते हैं। Clear, one zero one zero zero one one one. अब देखो ज़ीरो प्लस वन क्या आएगा, one. Clear, one plus one क्या होगा, zero with carry one, carry को लिख देंगे यहाँ पे। अब कैरी को ऐड करो, वन प्लस ज़ीरो क्या आएगा, वन, और जो वन आया है उसको इसमें ऐड करो, वन प्लस वन वो हो जाएगी ज़ीरो विद कैरी, फिर से बचेगी यहाँ कैरी वन, वन प्लस वन क्या आएगा, zero with carry one, carry को लिख दो यहाँ पे। अब ज़ीरो में ज़ीरो ऐड करेंगे तो ज़ीरो और कैरी को लिख देंगे यहाँ पे। क्लियर, तो ये हो जाएगा हमारा एडिशन। अगर ये आपको चेक करना है कि हमारा answer करेक्ट है या नहीं, देखो तो कैसे करेंगे, इसको डेसिमल नंबर में से चेंज करो, इसको भी एक डेसिमल नंबर में चेंज करो और ऐड करके देखो तो जो answer आएगा, फिर इसको डेसिमल नंबर में चेंज करो, वो और वो मैच करना चाहिए। क्लियर, समझ आया ना क्या कह रही हूँ। देखो इसको डेसिमल में चेंज करो, इसको भी डेसिमल में चेंज करो और इस answer को भी डेसिमल में चेंज करो, तो दोनों को ऐड करके हमें ये ही answer मिलेगा। क्लियर, तो हमारा जो है answer चेक हो जाएगा। नेक्स्ट थर्ड न्यूमेरिकल में देखो सिंपली इसको इसमें ऐड करना है, zero plus one one, one plus zero one, zero plus one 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 और वन। क्लियर, तो ये सबसे सिंपलेस्ट न्यूमेरिकल है इसका एडिशन का। ओके स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे सब्ट्रैक्ट कैसे करेंगे इन नंबर्स को। Thank you. Hello students, next करते हैं subtraction of two binary numbers. तो इसके लिए जो रूल है वो याद करने हैं हमें। ज़ीरो माइनस ज़ीरो क्या होता है, ज़ीरो, वन माइनस ज़ीरो क्या होता है, वन, वन माइनस वन आएगा ज़ीरो, और एक वो लास्ट में सबसे मेन जो है टेन माइनस वन क्या होगा, वन। यानी ये टेन नहीं है, ये है एक ज़ीरो में से वन को सब्ट्रैक्ट करना। जो ये जो वन है ये हमें, हमें कैरी ली है, ठीक है, इसको हम कैरी लेके यहाँ पे टेन बनाएंगे, टेन माइनस वन को हमें यहाँ पे वन लिखना है। तो फर्स्ट न्यूमेरिकल करते हैं। तो देखो इन दो नंबर्स को हमने सब्ट्रैक्ट करना है। वन माइनस ज़ीरो क्या होता है, वन। अब यहाँ पे देखो ज़ीरो में से वन माइनस करना है यहाँ पे, तो हमें इधर से क्या करना पड़ेगा, एक कैरी लेनी पड़ेगी, ठीक है। कैरी लेके यहाँ हो जाएगा टेन, तो टेन माइनस वन क्या हो जाएगा हमारा वन। अब यहाँ से कैरी ली थी तो यहाँ बचेगा ज़ीरो, ज़ीरो माइनस ज़ीरो हो जाएगी zero, one minus zero one, one minus one zero, one minus one zero. तो ये हो गया इसका Subtraction. क्लियर। अब देखो इस नंबर में से इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं, one minus one zero, zero minus zero, one minus one zero, zero, one minus one zero, one minus zero one और वन माइनस वन ज़ीरो। अब देखो एक बात ध्यान रखने की है, जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो, तो ये नंबर छोटा नहीं होना चाहिए इससे, तो ये सब्ट्रैक्ट नहीं होगी, ठीक है, ओके।